आकाशवाणी Delhi प्रस्तुत करता है मतदाता जागरूकता पर केंद्रित विशेष फोन इन कार्यक्रम। प्रायोजक हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी Delhi.
लोकतंत्र का राज है वोट जनता की आवाज है वोट जिसकी धुन पे थिरके जनगण वो जादू का साज है वोट रेडी टू वोट।
नमस्कार। मतदाता जागरूकता पर विशेष फोन इन कार्यक्रम के साथ मैं हूँ अखिल मित्तल। हम सब जानते हैं लोकतंत्र का अर्थ ही है तंत्र में लोक, यानी जनता की भागीदारी। इसलिए भारत के संविधान में मताधिकार का प्रावधान है, यानी अब 18 वर्ष और उससे अधिक आयु का हर भारतीय नागरिक मतदान करके अपने प्रतिनिधि चुन सकता है। जनता को अपने इस अधिकार का उपयोग करने के लिए जागरूक करने में मीडिया की भूमिका जगजाहिर है। तो आज हम इसी विषय पर चर्चा कर रहे हैं, चुनाव में मीडिया की भूमिका। हमारे साथ स्टूडियो में दो खास मेहमान हैं, जिला चुनाव अधिकारी उत्तर पूर्वी Delhi सुश्री Geetika Sharma और SDM चुनाव उत्तर पूर्वी Delhi श्री सुबोध रावत। आप दोनों का स्टूडियो में और कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
धन्यवाद।
हम प्रश्नों के साथ तैयार हैं। सबसे पहले गीतिका जी, जो विषय है हमारा उसी पर हम आते हैं कि चुनाव के दौरान मीडिया की भूमिका एक चुनाव अधिकारी के रूप में, चुनाव आयोग की प्रतिनिधि के रूप में आप क्या देखते
जैसा आपने कहा अखिल जी कि लोकतंत्र में मतदान एक आधार है जिससे लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स चुनते हैं। इंफॉर्मेशन जो है ये एक ताकत है, इंफॉर्मेशन इज पावर. इसीलिए बहुत जरूरी है कि सही जानकारी लोगों तक पहुंचे। उसके लिए जो मीडिया है, मास मीडिया के जितने भी साधन हैं, बहुत जरूरी है कि उनके माध्यम से सही जानकारी लोगों तक पहुंचे ताकि लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स एक वेल इन्फॉर्म्ड चॉइस के बेसिस पर चुन सकें।
हैं? रावत जी, आपसे प्रश्न करना चाहूंगा कि चुनाव की जो पूरी प्रक्रिया है, पूरा प्रबंधन है, उसमें मीडिया किस तरह की सहायता, मदद, भूमिका आप देख रहे हैं?
इलेक्शन मैनेजमेंट एक ईसीआई का बहुत रोबस्ट और एक बहुत बड़ा मैनेजमेंट प्रोसेस होता है और इसमें कई डायमेंशंस होती हैं। मीडिया इंफॉर्मेशन जनता तक और मतदाताओं तक एक भली भांति पहुंचाए तो इसमें ईसीआई की एक बहुत बड़ी मदद हो जाती है, जैसे date and time of poll, polling stations, candidates के बारे में। हम अपना एक जागरूकता अभियान के तहत वीवीपैट और ईवीएम के बारे में बताते हैं। जगह जगह हम अपनी ईवीएम एंड वीवीपैट्स लगाते हैं, उसके द्वारा हम एक लाइव डेमो देते हैं। उससे मीडिया कवरेज के थ्रू वो एक जनता तक मैग्नीफाई होता है मैसेज।
जी, जैसे आपने कहा, जो मैं समझता हूं कि जब मीडिया के जरिए जो जानकारी लोगों तक पहुंचना जरूरी है, कैसे मतदान होने से पहले मतदाता पंजीकरण, किसी को अपना नाम बदलवाना है, ये सारी जानकारी भी मीडिया के थ्रू जाने में आपकी मदद हो सकती है।
जी बिल्कुल।
तो प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और अब तो खासतौर पर सोशल मीडिया की बहुत बड़ी भूमिका हो गई है, उससे आपकी क्या अपेक्षाएं रहती हैं?
देखिए, सोशल मीडिया जो है वो पिछले पाँच साल में ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशंस में उसने इंक्रीज किया है, मैग्नीफाई हुआ है। जाहिर सी बात है, इलेक्शन कमीशन एक सोशल मीडिया का भली भांति उपयोग करता है मतदाता जागरूकता के लिए और अपने इलेक्शन प्रोसेस के बारे में समझाने के लिए। हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उसके द्वारा हम अपना मतदाता जागरूकता अभियान जो स्वीप है उसके बारे में बताते हैं, वो मैग्नीफाई होता है, उसके थ्रू हम एक वोटर्स एंगेजमेंट करते हैं और साथ ही साथ हमारे जो Twitter हैंडल है उसके द्वारा हमारे Delhi के मतदाता हमसे एंगेज करके अपनी कोई परेशानी है, कोई समस्या अगर आ रही है रजिस्ट्रेशन में तो हमें बताते हैं, हम उसका सॉल्यूशन देते हैं।
जी। जो प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से अब तक मदद मिलती थी, सोशल मीडिया के आने से उसकी गति बढ़ गई है, संपर्क रियल टाइम होने लगा है।
जी बिल्कुल।
अब सवाल यह है कि मीडिया तो वही जानकारी देगा जो आप चाहेंगे, जो आप मीडिया तक पहुंचाएंगे। तो मीडिया तक जानकारी पहुंचाने के लिए और चुनाव के संबंध में जो चुनाव अधिकारी हैं या चुनाव कार्यालय हैं, वो किस तरह की तैयारी करते हैं, क्या-क्या होता है वहां?
जी, इसके लिए अरेंजमेंट किया जाता है रूटीन मीडिया ब्रीफिंग के लिए। मीडिया पर्सन्स का सेंसिटाइजेशन किया जाता है, वर्कशॉप्स की जाती हैं for media persons and political parties और वर्कशॉप्स की जाती हैं चुनाव अधिकारियों के लिए भी।
अच्छा,
जी, अभी बहुत ही ये इंटरेस्टिंग है, जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी Delhi हैं, उन्होंने Delhi के सभी निर्वाचन अधिकारियों के लिए सोशल मीडिया के विषय में हमारे लिए एक स्पेशल ट्रेनिंग सेशन रखा था, जिससे हम सभी सोशल मीडिया का सही उपयोग कर सकें। जो जानकारी, जैसे सुबोध जी ने बताया कि एक मैग्नीफाइड रूप में सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी जाती है। So we should know how to use social media to disseminate correct information.
Subodh ji, आप कुछ जोड़ना चाह रहे हैं?
जी, मीडिया पर्सन्स के लिए क्योंकि एक डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, उसमें पूरा एक पोल मैनेजमेंट प्रोसेस होता है, right from the day of announcement of polls up to the counting and declaration of results.
जी,
तो जैसे हमारी डीएम मैम ने बताया कि मीडिया वर्कशॉप और मीडिया हम ब्रीफिंग का इंतजाम करते हैं, साथ ही साथ हम अपने इलेक्ट्रॉनिक एंड प्रिंट मीडिया के लिए जो होते हैं पोल डे और काउंटिंग डे के लिए मीडिया अथॉरिटी लेटर्स का इंतजाम करते हैं, ताकि वो भली भांति बिल्कुल ग्राउंड जीरो पे जाके अपना इंफॉर्मेशन लें और मतदाताओं और जनता तक पहुंचाएं।
हम बातचीत अभी जारी रखेंगे।
इसके।
एक श्रोता हमारे साथ पहले जुड़ गए हैं, उनका स्वागत कर लें। हेलो, नमस्कार।
हेलो, नमस्कार जी।
हाँ, आपका शुभ नाम?
सर मैं जीएस चट्ठा बोल रहा हूँ सुभाष नगर से।
जी, आपका प्रश्न पूछिए।
प्रश्न ये है कि मीडिया जो है वो बहुत ही अच्छी भूमिका निभाता है सरकार के साथ, और जैसे कहते हैं जहां ना पहुंचे रवि वहाँ पहुँचे कवि तो मीडिया वाले वहाँ भी पहुँच जाते हैं जहाँ पर हमारा सरकारी तंत्र कई कारणों से नहीं पहुँच पाता।
हम्म, हम्म। जी।
तो मीडिया की भूमिका तो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि राइट हैंड है वो सरकारी तंत्र का। बस एक एक बात कहना चाहूँगा कि इन पर कंट्रोल होना चाहिए, थोड़ा सा बाइस ना हो मीडिया।
आपका प्रश्न है? जी जी, वो एक थोड़ा अलग विषय है, हम अभी चुनाव में की बात करें। जी सुबोध जी, आप कुछ कह
जैसे कि अभी हमारे एक मित्र ने बोला कि ये एक हम मीडिया जो है एक अच्छी भूमिका निभाता है लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुंचाने की और हम उसको फैसिलिटेट करते हैं। तो मैं उसी पे कंटिन्यू करूंगा कि काउंटिंग डे के दिन भी हम एक मीडिया सेंटर्स बनाते हैं काउंटिंग सेंटर्स के पास, और वहां पे मीडिया पर्सन्स के लिए पूरी सुविधाएं होती हैं, टेलीफोन होते हैं, इंटरनेट होता है, और उनको हम बैचेस में काउंटिंग प्रोसेस दूर से दिखाते हैं सो that वो अपना एक इंफॉर्मेशन जो होती है रियल टाइम बेसिस पे आगे पहुंचाते हैं।
हम्म।
तो आपने शायद ये चीज पिछले पांच साल में महसूस की होगी कि स्पीड ऑफ रिजल्ट्स और स्पीड ऑफ वोटर टर्नआउट बहुत स्पीड से जो है उसमें इजाफा हुआ है और बहुत जल्दी सूचनाएं जो हैं मीडिया के थ्रू हमारी जनता तक पहुंचती हैं।
जी जी जी। गीतिका जी, अभी आप कह रही थी कि वर्कशॉप्स ट्रेनिंग हो रही है, तो मीडिया को जो सूचना देने का तंत्र आपके विभागों के अंदर है वो भी बहुत विशेषज्ञ होना चाहिए, बहुत कुशल लोग होने चाहिए, क्या जानकारी किस रूप में देनी है, तो इसके लिए पहले से व्यवस्था की जाती है।
इसके लिए हमारे सभी ऑफिसेस में SDM इलेक्शन का एक ऑफिस रहता है, जो कि एक स्पेशलाइज्ड अधिकारी हैं इन मामलों के, उनके पास ये सारी जानकारी रहती है। यही एक सेल का काम करता है चुनाव और मतदाता सूची संबंधित सभी जानकारी देने के लिए।
इसी में मैं ये जोड़ना चाहूंगा, मीडिया के संदर्भ में इलेक्शन से पहले हमारे डेडिकेटेड मीडिया सेल खुलते हैं जो कि डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ मीडिया को देखते हैं। उसके लिए हम इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के जो ऑफिसर्स होते हैं वो बुलाते हैं और इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस उसके ऑफिसर्स आते हैं जो हमारे सीईओ ऑफिस के मीडिया सेल में भी काम करते हैं और वहीं से वो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिस में जो मीडिया सेल बनता है उसमें भी काम करते हैं।
आपने अभी जिक्र किया था कि मीडिया के लोगों के लिए बहुत सारी सुविधाओं की व्यवस्था की जाती है, तो उसमें मतलब एक तो उनको जानकारी देने या इंटरनेट टेलीफोन की सुविधा है, पर उससे भी पहले उनके लिए कुछ प्रमाण पत्र चाहिए होते होंगे, कुछ अथॉरिटी देते होंगे आप उनको।
जी। जी, अगर हम poll day coverage and counting day coverage की बात करें तो ब्रॉडली मीडिया पर्सन्स की दो कैटेगरीज होती हैं, एक्रेडिटेड एंड नॉन एक्रेडिटेड। तो एक्रेडिटेड जो होते हैं ये अप्लाई करते हैं अपने संबंधित मीडिया हाउस के थ्रू हम उनको मीडिया पासेस इशू कर देते हैं कम से कम दो दिन पहले। जो नॉन एक्रेडिटेड होते हैं वो हमारे डीआईपी के थ्रू अपना एप्लीकेशन भेजते हैं, उनका पुलिस वेरिफिकेशन होता है, एक तरह से उसको टेम्परेरी एक्रेडिटेशन कहा जाता है और उसके बाद हम उनके लिए भी मीडिया पासेस इशू कर देते हैं।
इस बीच हमारे साथ एक श्रोता जुड़ गए हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। जी नमस्कार।
जयकिशन अग्रवाल साइकिल मार्केट चांदनी चौक से बोल रहा हूँ सर।
जी अग्रवाल जी, आपका बहुत स्वागत है, बताइए।
मेरे दो तीन क्वेश्चन पूछना है कि मीडिया के बारे में जो बात हो रही है, मीडिया जितना भी प्रचार प्रचार करता है, या तो वो पेपर के थ्रू होता है, ये आकाशवाणी के थ्रू होता है, जो अभी इलेक्शन 22 में है और अभी से चुनाव के बारे में आप लोग जागरूकता पैदा कर रहे हैं नौजवानों के अंदर, ये एक बहुत बड़ी खुशी की बात है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन जो टेलीविजन है वो केवल जिस समय आचार संहिता शुरू हो जाती है उसके अंदर भी वो सिर्फ पार्टियों के बारे में बोलती है, लेकिन जिस आदमी को अभी टिकट ही नहीं मिला तो उसके बारे में तो कुछ होता ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब वो अपनी सामर्थ्य जब टिकट मिलता है तो वो अपना प्रिंट मीडिया चुनता है, चाहे वो मोबाइल हो चाहे वो हो, तो उसके ऊपर प्रशासन जो है सख्ती करता है, बहुत सख्ती करता है कि भाई मैं इलाके से जीता हूँ, जो खड़ा हुआ हूँ तो मुझे पोस्टर चिपकाना है, मुझे पंपलेट बांटने हैं, तो लेकिन उसके ऊपर जो है वो प्रशासन जो है बहुत सख्त ऑर्डर करता है, उसको करने नहीं देता है जिससे वो घर घर पहुंच सके एक आदमी।
जी। जी जी।
नंबर एक। नंबर दूसरा मेरा ये है कि जिस समय आज वोटिंग पड़ रही है और शाम तक साढ़े छह बजे तक वोटिंग पड़ती है, क्योंकि लास्ट में आदमी ज्यादा डालता है, लेकिन एग्जिट पोल जो है, चाहे टीवी हो चाहे आकाशवाणी हो, कोई भी हो, वो चार बजे से ही एग्जिट पोल बोलना शुरू कर देता है। वो उसके लिए आप लोग क्या करेंगे, एक ये बताएं। तीसरा मेरा क्वेश्चन एक छोटा सा था जो मैंने कई बार कहा है कि आप लोग जब मशीनों को टेस्ट कराते हैं, मेरे बराबर में पोलिंग बूथ है, मैं भी जाके, मेरे बच्चे भी जाके चेक करते हैं कि मशीन में कैसे वोट डालना चाहिए, लेकिन जब वोट पड़ता है और जहां पड़ता है वहां पर लाइट की व्यवस्था जीरो होती है। एक बुजुर्ग आदमी जिसको नजर नहीं आता, वो आदमी को डालना ए पे है, वो डाल देता बी पे, एक पे डालना है डाल देगा सोलह पे। तो कृपा करके मैंने कई बार कहा है कि वहां पे लाइट ज्यादा होनी।
जी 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 जयप्रकाश जी, आपके प्रश्न मिल गए, अब जरा उत्तर सुन लीजिए। सुबोध जी, आप जवाब देना चाहेंगे?
अग्रवाल साहब, जहां तक सवाल है एग्जिट पोल का, तो मैं ये बिल्कुल साफ तौर पे बता देता हूं, section 126 of RP act clearly कहता है कि एग्जिट पोल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आ ही नहीं सकता और इसमें हम बहुत अपनी सख्त नजर रखते हैं और हमारा एक स्पेशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल होता है सिर्फ इसी चीज पे नजर रखने के लिए। तो एग्जिट पोल किसी भी कीमत पे, अगर ये दो तीन फेजेस का इलेक्शन है तो भी फर्स्ट फेज का अगर कोई एग्जिट पोल होगा तो वो भी लास्ट फेज ऑफ इलेक्शन के जब खत्म होने के कम से कम एक घंटे के बाद प्रसारित होता है। नंबर टू, इनका एक जो सवाल था,
ये जो बूथ मैनेजमेंट की बात, लाइट की बात कर रहे थे जी, आप कुछ कहना चाहेंगे कि मतदान केंद्र पे किस तरह की व्यवस्थाएं की जाती हैं?
जी, सभी केंद्रों पर कोशिश की जाती है जो ज़रूरी अश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटीज़ बोला जाता है। जैसे कि वॉशरूम हो, पीने का पानी हो, रैंप हो, ये अश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटीज़ ये हम मुहैया कराने की पूरी कोशिश करते हैं।
इनकी शिकायत थी कि रोशनी कम रहती है मतदान केंद्र के अंदर, बूथ के अंदर।
रोशनी की बात जहाँ तक है उसमें भी हमारी कोशिश रहती है कि हम जो भी मतदान केंद्र चुने वो ऐसा हो कि हर तरीके से सही हो। बाकी इतनी बड़ी प्रक्रिया रहती है तो कहीं अगर छोटी मोटी कमी रह जाए तो कोशिश रहती है कि हम उसमें सुधार करते रहें।
एएमएफ कहलाता है एश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटीज, और इसमें तो हम जो है जब इलेक्शन ईयर नहीं होता है तब भी हर साल हमेशा चेक करते हैं। जैसे अभी हमारा स्पेशल समरी रिवीजन चल रहा है तो उसमें भी हम एएमएफ देख रहे हैं, ड्रिंकिंग वाटर, लाइट, टॉयलेट्स। तो ऑलमोस्ट जैसे कि डीएम साहब ने कहा कि हो सकता है कि कोई एक आइसोलेटेड केस में ये चीज हो गई हो, अदरवाइज इस पे पूरा ध्यान रखा जाता है।
एक चुनाव आचार संहिता को लेकर उनका सवाल था कि जो उम्मीदवार है उसको जब टिकट मिल जाएगा वो तभी प्रचार करेगा, पर तब तक आचार संहिता लागू हो चुकी होती है, तो वो कैसे करे?
जी,
पोस्टर की भी पाबंदी है, उसकी भी सीमाएं हैं, उस बारे में कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होने के बाद जो कैंडिडेट्स होते हैं उन पे पाबंदी होती है कि वो एक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के हिसाब से प्रचार करते हैं। जाति, वर्ग विशेष, कोर्ट ऑफ लॉ, ऐसे गाइडलाइंस हैं कि उसमें जो है उसका ध्यान रखते हुए प्रचार करते हैं। और नॉमिनेशन से पहले तो वो भी एक आम नागरिक है, तो एमसीसी जो है कैंडिडेट्स और पॉलिटिकल पार्टीज पे ही लागू होता है।
नागरिक है। धन्यवाद। एक और श्रोता हमारे साथ हैं। जी, आपका बहुत स्वागत है, अपना नाम बताइए।
हेलो, नमस्कार जी।
जी,
सबसे पहले तो सबको गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री के जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं।
आपको भी शुभकामनाएं। अपना नाम बताइए।
मैं रघुविंदर सिंह बोल रहा हूँ, न्यू Delhi 27 से।
जी।
मेरा सवाल ये है जी, मतदान करना हमारा अधिकार है और कर्तव्य भी है। इसमें मीडिया की भूमिका सिर्फ इतनी होनी चाहिए कि वो मतदाताओं को मतदान के लिए प्रोत्साहित करें और सही जानकारी दें और राजनीति से दूर रहें। क्या इसके अलावा भी उनकी कोई भूमिका है?
जैसे ही इलेक्शंस अनाउंस होते हैं और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होता है तो मीडिया से अपेक्षाएं होती हैं। प्रिंट मीडिया जो है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की एक गाइडलाइंस होती हैं, उसका पालन करता है। हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो होता है वो एनबीएसए उसकी गाइडलाइंस का पालन करता है और Internet and Mobile Association of India का एक एथिक्स कोड है, वो उसका पालन करता है।
जी गीतिका जी, आपने शुरू में भी बात कही थी, सुबोध जी ने भी बताया कि मीडिया सेंटर बनाए जाते हैं, तो लोगों में जानने की बड़ी उत्सुकता रहती है कि ये मीडिया सेंटर है क्या, वहां क्या होता है।
मीडिया सेंटर एक तो मुख्य चुनाव अधिकारी के ऑफिस में सेटअप किया जाता है और बाकी जितने भी जिला चुनाव अधिकारी हैं जो कि 11 है Delhi में, हर एक ऑफिस में ये सेटअप किया जाता है, जिसमें मीडिया पर्सन्स इनवाइटेड रहते हैं और पर्पस ये रहता है, जैसा मैंने शुरू में कहा, सही जानकारी का प्रसारण हो जनता तक। और इसमें हम टाइम टू टाइम अपनी ब्रीफिंग्स देते हैं, स्पेशली पोल डे के दिन और काउंटिंग वाले दिन जो रिजल्ट्स होते हैं और जो वोटर टर्नआउट होता है वो बहुत जरूरी रहता है, जिसकी लोगों में बहुत जिज्ञासा रहती है, तो उस दिन इसका मेन सिग्निफिकेंस रहता है।
जी जी।
मीडिया सेंटर बेसिकली एक मीडिया फैसिलिटेशन प्रोसेस है। हमारे मीडिया के साथी जो हैं वो आराम से, कंफर्ट के साथ और with proper facilities for communication उनके लिए अरेंजमेंट होता है, ताकि वो सुबह से शाम तक अपना कवरेज जो है वो भली भांति कर सकें। तो स्पेशल टेम्पररी अरेंजमेंट किया जाता है इसके लिए।
आपने कुछ मीडिया पासेस की बात की थी, तो लोगों में ये जानने की उत्सुकता रहती है और आजकल जिस तरह की मीडिया में होड़ रहती है टू बी फर्स्ट, सबसे पहले हम बता रहे हैं, तो लोगों में ये उत्सुकता रहती है कि क्या कोई भी पत्रकार, कोई भी मीडिया पर्सन काउंटिंग सेंटर में अंदर जा सकता है, वो वहाँ से लाइव रिपोर्टिंग कर सकता है, इस तरह की सुविधा देते हैं आप?
जी नहीं, उसके लिए जैसे मैंने पहले कहा कि काउंटिंग के लिए, कवरेज के लिए अथॉरिटी लेटर्स बनते हैं जो हमारे सीईओ ऑफिस से इशू होते हैं ऑथोराइज सिग्नेटरी द्वारा, और उसके बाद वो अपना कवरेज कर सकते हैं।
हमने शुरू में ही सोशल मीडिया की बात की और ये इंटरनेट का युग है, टेक्नोलॉजी बहुत बदल गई है, तो जो चुनाव की प्रक्रिया है उसमें जो मतदाता पंजीकरण से लेके नाम बदलवाना, किसी को अपना पता बदलवाना, उसमें जो इंटरनेट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है उसमें कितनी प्रगति चुनाव अधिकारियों और कार्यालय ने की है?
जी, बहुत तेजी से प्रगति की है चुनाव आयोग ने इस विषय में। जैसे आपने कहा कि मतदाता पंजीकरण के लिए क्या सुविधा है इंटरनेट पर, एक तो मैं ये बताना चाहूंगी चुनाव आयोग, मुख्य चुनाव अधिकारी और जितने भी जिला निर्वाचन अधिकारी हैं, हम सबके सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, Twitter और यूट्यूब, Facebook, Instagram पर। इसके साथ साथ चुनाव आयोग ने नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल, जो एक डेडिकेटेड पोर्टल है, वो बनाया है। वोटर हेल्पलाइन ऐप है जो हम प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और इसी ऐप के थ्रू बहुत आसानी से बिना कहीं जाए हम आ, अपना फॉर्म भर सकते हैं।
इसको हम जारी रखेंगे, जरा पहले एक श्रोता हमारे इंतजार कर रहे हैं, उनसे बात कर लेते हैं। जी नमस्कार।
नमस्कार अखिल साहब, बहुत सुंदर आप संचालन कर रहे हैं। गांधी जयंती और शास्त्री जी की पावनमयी जयंती की शुभकामना पर संपूर्ण राष्ट्र को प्रणाम।
आपको भी बहुत शुभकामना। जी,
जिन्होंने मीडिया का, हमारे राष्ट्र में प्रजातंत्र के लिए मीडिया का शुभारंभ किया है,
आप अपना नाम बता दें पहले तो अच्छा रहे।
सर सर मैं मैं निवेदन कर रहा था पंडित अशोक बोहरा, राजस्थान के बहरोड से, अलवर जिले के।
जी जी जी।
सर, आपके माध्यम से मैं अखिल साहब ये निवेदन करना चाहूंगा, क्या चुनाव आयोग ये भी विचार करता है कि मीडिया की भी कोई अपनी मर्यादाएं होनी चाहिए अथवा नहीं, क्योंकि मैं स्वयं भी मीडिया से जुड़ा हुआ हूं। और मैं दूसरा निवेदन ये करना चाहूंगा, क्या प्रशिक्षित मीडिया कर्मियों को प्राथमिकताएं नहीं दी जानी चाहिए जो बीजेएमसी, एमजेएमसी हो, और बस यही निवेदन था, क्योंकि मीडिया की भी तो अपनी कोई लौकिक मर्यादाएँ होती होंगी या वो मर्यादाहीन होती है
जी हाँ, मीडिया के लिए जहाँ तक मेरी जानकारी है एक आचार संहिता तो है ही। आप बताना चाहेंगे सुबोध जी?
होनी चाहिए, और जिसमें अखिल साहब इस चीज को भली भांति जानते हैं कि उनकी भी कोई मर्यादा तो होनी चाहिए।
जी बिल्कुल, हमारा प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है, और ये मैं अपने पिछले पाँच इलेक्शन के एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ, बहुत ही रिस्पॉन्सिबल रिपोर्टिंग होती है और साथ ही साथ हम भी नजर रखते हैं अपने मीडिया सेंटर के थ्रू, मीडिया कंट्रोल रूम के थ्रू, और ऑफ कोर्स इसमें गाइडलाइंस होती हैं। जैसे मैंने अभी पहले एक किसी उत्तर में बताया कि प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस होती हैं जो कि फॉलो करते हैं प्रिंट मीडिया एंड एनबीएसए की गाइडलाइंस हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पालन करता है।
गीतिका जी, आपको जोड़ना चाहेंगे?
जी, मैं इसमें ये जोड़ना चाहती हूँ कि मीडिया जिम्मेदारी के साथ अपना रोल निभाएँ, उसके लिए हमारे पास प्रावधान है। Section 126 sub section 1 of representation of peoples act 1950, ये प्रोहिबिशन है इस सेक्शन के तहत कि कोई भी इलेक्शन रिलेटेड मैटर है वो एक वो टेलीविजन पर या किसी भी प्रकार के सिनेमाटोग्राफ के जरिए कोई भी इलेक्शन रिलेटेड मटेरियल ब्रॉडकास्ट नहीं किया जा सकता पोलिंग के जो क्लोजिंग आवर है उससे 48 घंटे से पहले।
जी जी
तो ये सभी मीडिया पर्सन्स को फॉलो करना चाहिए, बहुत से करते भी हैं। ऐसे ही जो सेक्शन 127 ए है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट का, इसमें भी प्रावधान है कि जो भी इलेक्शन पैम्फलेट्स, पोस्टर्स छपते हैं, मैंडेटरी है कि उसके ऊपर प्रिंटर, पब्लिशर का नाम और एड्रेस हो। तो प्रावधान है और नजर रखी जाती है।
जी सुबोध जी, कुछ कहना चाह रहे हैं?
इसमें यही प्रोविजंस है जो मैंने बताया।
क्योंकि जो दूसरा इनका प्रश्न था कि प्रशिक्षित और डिग्रीधारी, वो तो जिस मीडिया संगठन को वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो उनकी जिम्मेदारी है, उसमें चुनाव आयोग क्या करेगा?
इसी में मैं ये भी जोड़ता हूँ कि हमारे, जैसे मैंने पहले ही बताया कि हमारे सीईओ ऑफिस में और डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विसेज के लोग जो हैं रखते हैं टेम्परेरी ड्यूटी में, तो वो जर्नलिज्म के बैकग्राउंड से ही होते हैं, प्रॉपर ट्रेनिंग लिए होते हैं, तो उनका हमारा पूरा सहयोग रहता है।
हम टेक्नोलॉजी की बात कर रहे थे, आप कुछ और जोड़ना चाहेंगे?
जी, मैं इसमें जोड़ना चाहती हूँ, बहुत अच्छे अच्छे एप्लीकेशंस बनाए हैं चुनाव आयोग ने। Pick and drop service app, कोई भी वोटर जो दिव्यांगजन है या सीनियर सिटीजन है जो नहीं जा सकते अपने आप से, वो इस ऐप का इस्तेमाल करते हैं और उनके लिए पिक एंड ड्रॉप फैसिलिटी दी जाती है पोलिंग डे के दिन। और एक पीडब्ल्यूडी ऐप है ऐसे ही दिव्यांगजन के लिए जो चाहते हैं कि उनका जो पर्टिकुलर्स हैं मतदाता सूची में उसमें मार्किंग हो जाए, जिससे हम उनके लिए व्हील चेयर का प्रबंध कर सकें, पहले से ही प्रबंध कर सकें।
हम्म हम्म। पहले से ही प्रबंध हो सके।
ऐसे ही मैंने बताया वोटर हेल्पलाइन ऐप है, इससे ना, हम ना केवल अपना पंजीकरण करा सकते हैं, हमारे कोई पर्टिकुलर्स में हमें करेक्शन करवाना है वो भी करवा सकते हैं, बल्कि इलेक्शन डे पर हम जानकारी भी पा सकते हैं कितना वोटर टर्नआउट हुआ। काउंटिंग डे पर हम राउंड वाइज रिजल्ट्स भी पा सकते हैं। और अभी तो गरुड़ ऐप आ गया है जो लेटेस्ट है।
अच्छा।
ये हर बीएलओ अपने स्मार्टफोन में उन्होंने इसको डाउनलोड किया है और हमारे Chief Electoral Officer Delhi की हमें सख्त निर्देश हैं कि कोई भी वोटर उनको ना जाना पड़े कहीं पर, बीएलओ ही उनके डोरस्टेप तक जाएं और गरुड़ ऐप के माध्यम से उनका एप्लीकेशन लें।
इस समय आप सुन रहे हैं मतदाता जागरूकता पर केंद्रित विशेष फोन इन कार्यक्रम। प्रायोजक हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी Delhi.
लोकतंत्र का राज है वोट, जनता की आवाज है वोट, जिसकी धुन पे थिरके जनगण, वो जादू का साज है वोट। रेडी टू वोट, देना वोट जरूरी है, देना वोट जरूरी है, देना वोट जरूरी है।
चुनाव में मीडिया की भूमिका पर इस विशेष फोन इन कार्यक्रम में मैं एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जिला चुनाव अधिकारी उत्तर पूर्वी Delhi सुश्री Geetika Sharma और SDM चुनाव उत्तर पूर्वी Delhi श्री सुबोध Rawat. आप दोनों का फिर बहुत स्वागत है। अब सवाल यह है कि मीडिया की चुनाव आयोग से बहुत सारी अपेक्षाएं होती हैं, पर चुनाव प्रक्रिया और चुनाव आयोग, चुनाव अधिकारियों की मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया खासतौर पर क्या विशेष अपेक्षाएं हैं?
जी, जैसे इंफॉर्मेशन देने के लिए तो मीडिया हम चाहते ही हैं कि हमारे साथ सहभागिता करता भी है। दूसरी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि हम एक आउटरीच एक्टिविटीज करते हैं वोटर अवेयरनेस के लिए, मतदाता जागरूकता अभियान। उसमें हम रैलीज, नुक्कड़ नाटक, डेमोक्रेसी रन, कंसर्ट्स ये करते हैं। तो इसमें अगर इसकी रिपोर्टिंग होती है तो जैसे मैंने दोबारा कहा, ये मैग्नीफाई हो जाता है और इसमें एक एक type of environment building exercise, एक माहौल बनता है और उस माहौल के कारण हर मतदाता Delhi में जो है एक जागरूक होके और मतदान करता है। तो बेसिकली एक जो हमारा अवेयरनेस कैंपेन है उसकी जो रिपोर्टिंग होती है उसमें हम अपेक्षा करते हैं कि उसका एक इतनी ज्यादा रिपोर्टिंग, इतनी ज्यादा कवरेज हो कि कोई भी मतदाता ये ना सोचे कि मैंने उस दिन छुट्टी करनी है या that is a type of any other weekend, एक छुट्टी मिल गई, हॉलिडे नहीं है, अर्बन अपैथी जो है।
हॉलिडे नहीं है,
जी, मैं इसमें ये जोड़ना चाहूंगी कि जैसे सुबोध जी ने कहा, SVEEP activities, systematic voter education programme, लोगों में अवेयरनेस बढ़ाने का As regards the electoral process, as regards the registration process as a voter.
जी गीतिका जी,
तो इसमें मुख्य चार तरीके के इलेक्टोरल लिटरेसी क्लब्स एग्जिस्ट करते हैं Delhi में, विद्यालय लेवल पर, कॉलेज लेवल पर, कम्युनिटी लेवल पर, जिसको हम चुनाव पाठशाला बोलते हैं, और विभिन्न दफ्तरों में। तो आ, सबके सोशल मीडिया अकाउंट्स क्रिएट किए जा रहे हैं ताकि ये क्लब्स जो भी वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम्स करते हैं वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स में अपलोड करें और जिससे उनका मैनी फोल्ड प्रोपिगेशन हो उन मैसेजेस का, जन जन तक ये मैसेज आए, so that no voter gets left behind.
Subodh ji, एक प्रश्न यह है कि समय समय पर मतदाता सूचियों में संशोधन किया जाता है, समरी रिवीजन जिसे आप कहते हैं, उसकी जानकारी हर व्यक्ति को मिल जाए, उसके लिए क्या विशेष प्रयास रहते हैं?
अभी हमारा एक नवंबर से स्पेशल समरी रिवीजन 2022 शुरू हो रहा है। हमारे लिए मैंडेटरी होता है एक तो पब्लिक नोटिस छापना, उससे पहले हमें प्रेस ब्रीफिंग करते हैं जिसमें कि हम सारा मीडिया को अपना पूरा डिटेल्ड शेड्यूल बताते हैं कि एक नवंबर को हमारा ड्राफ्ट रोल पब्लिश होगा, एक से तीस तक हम क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शंस लेंगे, बीस दिसंबर तक हम अपना उनका निष्पादन करेंगे और फिर पांच जनवरी को हमारा फाइनल रोल पब्लिश होता है। हम अपने सोशल मीडिया अकाउंट, जैसे मैंने पहले बताया आपको, हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उसके थ्रू हम ये अपने हैंडल्स में पॉपुलराइज करते हैं, पब्लिश करते हैं। और इंटरेस्टिंगली हमारा इतना सॉलिड मैकेनिज्म है, हमारा सीईओ ऑफिस का जो सोशल मीडिया पोस्ट है वो डिस्ट्रिक्ट्स में जाता है, हम डिस्ट्रिक्ट से अपने वोटर सेंटर्स को भेजते हैं, वोटर सेंटर्स अपने बीएलओस को भेजते हैं। तो ये मान के चलिए कि ये ग्यारह हजार से ऊपर जो हमारे बीएलओज हैं उनके थ्रू हर पोलिंग स्टेशन तक ये सोशल मीडिया के थ्रू मैसेज जाता है।
एक श्रोता हमारे इंतजार कर रहे हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। जी, आपका स्वागत है, अपना नाम बताएं।
नमस्कार जी, मैं राकेश बोल रहा हूँ Delhi से।
जी।
मेरा सवाल ये है कि सोशल मीडिया पे जो न्यूज़ होती है उन वो आचार संहिता के अंतर्गत उनको मॉनिटर किया जाता है?
जी।
जी, सोशल मीडिया के लिए जो प्रोविजंस हैं हमारे कैंडिडेट्स एंड पॉलिटिकल पार्टीज उन पे पूरा लागू होता है। जो उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स होते हैं वो अपने नॉमिनेशन फॉर्म में अपना सोशल मीडिया अकाउंट डिक्लेयर करते हैं, उस पर नजर रखी जाती है और उसके पोस्ट पे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होता है। आम आदमी, आम जनता के लिए मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू नहीं होता सोशल मीडिया पोस्ट में।
अभी आपने गरुड़ ऐप की बात की थी, बीएलओ, अभी सुबोध जी ने बताया ग्यारह हजार से अधिक आपके बीएलओज हैं, तो कोई मतदाता अगर बीएलओ से संपर्क करना चाहे या उसे चुनाव से संबंधित कोई ऐसी जानकारी चाहिए जो वो नहीं कर पा रहा है इंटरनेट पे, मान लीजिए वो चुनाव कार्यालय से ही संपर्क करना चाहता है, तो क्या कौन सक्षम केंद्र है जहां जाके वो बीएलओ से मिल ले या बीएलओ से संपर्क करे, क्या करे, ऐसी कोई व्यवस्था है?
जी जी, हर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में Delhi में वोटर रजिस्ट्रेशन एनरोलमेंट सेंटर है, वीआरईसी बोलते हैं, और लगभग सभी लोगों को वीआरईसी का मालूम रहता है, वहां जाकर संपर्क किया जा सकता है। और वैसे हमारी बीएलओज क्षेत्र में रहती हैं, लेकिन फिर भी अगर दिक्कत हो तो वीआरईसी में जाकर संपर्क किया जा सकता है।
जी, कोई श्रोता हमारे साथ जुड़े हैं?
जी नमस्ते।
नमस्कार, अपना नाम बताएं।
गांव का नाम है गौर जामर, जिला सागर, मध्य प्रदेश से विपिन कटारे बात कर रहा हूँ।
जी।
सर मेरा ये दो प्रश्न थे। पहला प्रश्न सर मेरा ये था कि जो आचार संहिता लागू होती है वो नेताओं को क्या पालन करना पड़ता है वो तो हमें मालूम है, लेकिन आम आदमी को क्या क्या उसमें ध्यान रखना पड़ता है आचार संहिता जब लागू हो जाती है, पहला तो ये था। और दूसरा सर ये था कि जो 2011 में जनगणना हुई थी वो ही हर चीज में उसी की मान्यता होती है, तो अगली जनगणना ऐसी कब होगी जिसकी मान्यता अब आगे मानी जाएगी? मतलब क्या वो 2021 में ही होगी और वो होगी तो उसका पूरा वो डेटा कब निकलेगा सर?
कटारे जी, जनगणना से संबंधित जो प्रश्न है वो आज का हमारे विषय क्षेत्र में नहीं आता है, उसका उत्तर शायद नहीं मिलेगा। और जहां तक आम जनता का सवाल है उसकी जिक्र अभी सुबोध जी ने किया था, फिर सुबोध जी एक बार बताएं।
मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जैसे मैंने पहले बताया कि पॉलिटिकल पार्टीज एंड कैंडिडेट्स में लागू होता है, आम जनता में लागू नहीं होता। पर हाँ, हम ये जरूर कहेंगे कि एक जागरूक मतदाता की भूमिका ये जरूर निभा सकते हैं। सी विजिल ऐप जैसे हमारा था पिछले इलेक्शन में, जहां पे भी एमसीसी वायलेशंस वगैरह होते थे, तो सी विजिल ऐप के through model code of conduct violation जो हैं वो रिपोर्ट होते थे और उसका हम जो है एक्शन भी हम लेते थे। तो एक जागरूक मतदाता की भूमिका जरूर निभा सकते हैं।
गीतिका जी, जो ये चुनाव से संबंधित सूचनाएं, विज्ञापन आप लोग करते हैं, तो आम धारणा ये रहती है कि जो सरकारी मीडिया है उसको शायद कुछ ज्यादा प्राथमिकता मिलती होगी और प्राइवेट मीडिया को कम मिलती होगी। हालांकि अखबार तो सभी प्राइवेट हैं। जहां तक सरकारी मीडिया का सवाल है, हम आकाशवाणी और दूरदर्शन, फिर भी ये वितरण कैसे होता है, कुछ बताना चाहेंगे कोई विशेष?
जहां तक फैसिलिटीज प्रोवाइड करने का सवाल है, हम जो है government media and private media दोनों को बराबर ट्रीट करते हैं।
अब सवाल ये है, एक लोगों को ये धारणा रहती है जब चुनाव आचार संहिता लागू हो जाती है उसके बाद पॉलिटिकल ब्रॉडकास्ट, राजनीतिक प्रसारण की एक सुविधा होती है राजनीतिक दलों के नेताओं को, उसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे आप?
गवर्नमेंट मीडिया के थ्रू हम एक फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, Doordarshan and All India Radio. Political parties को एक इक्विटेबल टाइम डिस्ट्रीब्यूशन होता है अपने मैनिफेस्टो, अपनी पॉलिसीज को जनता तक प्रचारित करने के लिए। उसमें हम जो रिकॉग्नाइज पार्टीज होती हैं, स्टेट रिकॉग्नाइज पार्टीज होती हैं, उनको हम एक बेस टाइम देते हैं 45 मिनट्स का। 45 मिनट्स में वो अपना प्रचार कर सकती हैं। इसके अलावा इसे बेस टाइम कहा जाता है बेसिकली। इस बेस टाइम के अलावा depending on their poll performance और परसेंटेज ऑफ वोट पोल्स उनको बोनस टाइम दिया जाता है। तो वो जो एक फार्मूला होता है उसके तहत वो दिया जाता है एक्स्ट्रा टाइम।
उस पर कुछ नियम पाबंदियां लागू हैं उनके लिए?
बिल्कुल है, जैसे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के नियम लागू होते हैं कि criticism of other countries, anything against court of law, religion और कास्ट लाइन जो होती हैं इस पे हम नहीं करते हैं, तो proper model code of conduct के बेसिक नॉर्म्स का पालन किया जाता है।
आजकल चूंकि मैं बार बार सोशल मीडिया और इंटरनेट पर लौट रहा हूं क्योंकि उसकी बहुत बड़ी भूमिका हो गई है अब प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी ज्यादा, तो मैं एक बार गीतिका जी से अनुरोध करना चाहूंगा कि वो जो आपने ऐप्स के बारे में जानकारी दी थी उसको थोड़ा दोहराएं ताकि लोगों तक ये जानकारी पहुंचे कि किस तरह की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है चुनाव आयोग।
जी, इंटरनेट का जमाना है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट भी है, एक डेडिकेटेड पोर्टल है नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल, जिस पर जाकर हम अपना पंजीकरण कर सकते हैं मतदाता के रूप में। हमें अपने नाम या और किसी एंट्री में कोई चेंज करना है तो संबंधित फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं, जो कि फॉर्म एट कहा जाता है। हम एक असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से दूसरी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में शिफ्ट हो जाते हैं और परमानेंटली हमें अपना नाम पुरानी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से डिलीट करना है, उसके लिए फॉर्म सेवन है। ये सारी प्रक्रिया ऑनलाइन अवेलेबल है। वोटर हेल्पलाइन ऐप है जो गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड की जा सकती है। इसमें भी ये सभी तरह की प्रक्रिया की जा सकती है। और इसके साथ साथ pick and drop service app दिव्यांगजन के लिए, सीनियर सिटीजन्स के लिए, पीडब्ल्यूडी ऐप ये भी दिव्यांगजन के लिए है, वो चाहें कि उनको कोई
पीडब्ल्यूडी का अर्थ मैं स्पष्ट कर दूं, पीपल विद डिसेबिलिटीज।
जी।
जी, और जिससे उनको फैसिलिटेटर, साइन लैंग्वेज फैसिलिटेटर हम पहले से अरेंज कर सकें, व्हील चेयर अरेंज कर सकें अगर हमने मतदाता सूची में उनके नाम की मार्किंग की है, उनको चिन्हित किया है।
जी। जी।
ये सभी ऐप्स अवेलेबल हैं कि लोग अपने घर में या दफ्तर में बैठे बैठे ऑनलाइन ही ये सारी प्रक्रिया कर सकें।
सुबह जी, हम जब बात कर रहे थे मीडिया के बारे में किस तरह की तैयारियां की जाती हैं, तो कुछ समितियों का भी कुछ आपके यहाँ गठन होता है।
जी बिल्कुल, अगर एमसीएमसी की हम बात ना करें तो ये मीडिया का डिस्कशन इनकम्प्लीट रहेगा। हमारी media certification and monitoring committees होती हैं और ये ईसीआई की गाइडलाइंस के हिसाब से काम करती हैं। पहले हमारी डिस्ट्रिक्ट लेवल में एमसीएमसी होती है जिसकी अध्यक्षता district election officer, assistant returning officer, एक उसमें आईएनबी मिनिस्ट्री से होते हैं, एक सोशल मीडिया एक्सपर्ट होते हैं। ये कमेटी होती है। ये कमेटी बेसिकली जो पॉलिटिकल पार्टीज के कैंडिडेट्स होते हैं उस एरिया में, उनके एडवर्टीजमेंट का सर्टिफिकेशन करती है। बहुत ज्यादा एलोबरेट करूंगा तो काफी टाइम हो जाएगा।
नहीं, अब समय हमारे पास बिल्कुल इजाजत नहीं दे रहा है। हम अपने श्रोताओं को बताना चाहेंगे कि मतदाता जागरूकता श्रृंखला के अंतर्गत अगला फोन इन कार्यक्रम आप सुनेंगे 30 अक्टूबर को। Geetika Sharma जी और सुबोध Rawat जी, आप दोनों स्टूडियो में आए, बहुत बहुत धन्यवाद। कार्यक्रम में जो प्रस्तुति सहयोग भगवती चंद्र बहुखंडी और तुषार पाराशर का रहा। तकनीकी सहयोग दीपक ने दिया। प्रस्तुत करता थे राम अवतार बैरवा। इसके साथ ही अखिल मित्तल को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
अभी आप मतदाता जागरूकता पर केंद्रित विशेष फोन इन कार्यक्रम सुन रहे थे। प्रायोजक थे मुख्य निर्वाचन अधिकारी Delhi.
लोकतंत्र का राज है वोट, जनता की आवाज है वोट, जिसकी धुन पे थिरके जनगण, वो जादू का साज है वोट। रेडी टू वोट, देना वोट जरूरी है, देना वोट जरूरी है, देना वोट जरूरी है।